नमस्कार दोस्तों, मैं इनके आप सभी के सामने एक बार फिर से आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं राजस्थान लोक सेवा आयोग रीट का जो सेकंड पेपर है उसकी हम शुरुआत कर रहे हैं। और सब लोगों को पता है कि इस बार जीके ऐड किया जा रहा है, तो डेफिनेटली ये जो टॉपिक है वो तो रहेगा ही रहेगा। एक प्रश्न आपको इसमें से देखने को मिलेगा। सेकंड ग्रेड की बात करें तो उसमें जो फ़र्स्ट पेपर है उसमें भी ये टॉपिक है। इवन मैं ये कह दूँ कि राजस्थान का कोई भी एग्जाम हो, एक प्रश्न तो इस टॉपिक में से आता ही आता है, चाहे आपका आरएस का एग्जाम ही क्यों ना हो। तो कंप्लीट डिस्कशन रहेगा, जो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, फैक्ट चीज़ें हैं, वो हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा प्रीवियस ईयर के जो प्रश्न हैं वो भी इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे, ताकि आपको एक आइडिया लगे कि किस तरह के प्रश्न पूछे गए हैं, किस तरह के प्रश्न आने वाले एग्जाम में आ सकते हैं। एक मोटा मोटी मैं आइडिया दूँ तो पहले टाइप का प्रश्न यहाँ से पूछा जा सकता है। क्या पूछा गया है? जैसे प्रथम अध्यक्ष के बारे में पूछा गया है, या फिर कोई एक ऐसी समिति है जिसकी समिति की सिफारिश पे कोई काम हुआ है तो वो समिति पूछी गई है, या फिर किसी का कार्यकाल, कोई चेयरमैन ऐसा हो जिसका कार्यकाल ज़्यादा हो तो वहाँ से प्रश्न पूछा गया है। तो ये पहले टाइप का प्रश्न है, फिर से यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है। दूसरे प्रकार का प्रश्न यहाँ से पूछा गया है कि Rpsc की स्थापना कब हुई, इसका कार्यकाल कितना होता है, इसकी नियुक्ति त्याग पत्र, इससे संबंधित वर्तमान में इसकी सदस्य संख्या कितनी है, यहाँ से प्रश्न पूछा गया है। और तीसरे टाइप का प्रश्न बनता है इन आर्टिकलों में से कोई भी एक ऐसी स्टेटमेंट दिया होगा और आपसे पूछेगा कि कौन से आ, मतलब आर्टिकल से संबंधित है, कौन से अनुच्छेद से संबंधित है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो आइए डिस्कशन कर लेते हैं, फटाफट याद कर लेते हैं इस टॉपिक को। राजस्थान लोक सेवा आयोग, इसको बोलते हैं आपको Rpsc, Rajasthan public service commission. देखो, जब भी आपके जहन में Rpsc वर्ड पड़े तो आप इसमें से एस निकाल लो। इस एस से दो तीन चीज़ें लिंक है, हमेशा याद रखो। क्या पहला देखो, इस एस से आपको हमेशा याद रखना है एस के घोष। पहला आप क्या याद रखोगे, एस से आपको याद रखना है एस के घोष। ये आपके प्रथम अध्यक्ष थे। जब Rpsc का गठन हुआ उस टाइम प्रथम अध्यक्ष किसको बनाया गया था, एस के घोष को। Rpsc और इस एस से क्या लिंक करोगे आप, एस के घोष को। दूसरा आप इस एस से याद रखना है आपको, ये डी एस तिवारी है, उसमें ये जो एस दे रखा है इससे आप लिंक करोगे, डी एस तिवारी। ये क्या है, मैक्सिमम कार्यकाल। हर बार पूछा जाता है, बार बार ये प्रश्न आता है कि मैक्सिमम कार्यकाल है वो किस चेयरमैन का था, तो आप याद रखिएगा डी एस तिवारी। इस एस से आप इस एस को लिंक करोगे। और तीसरा एस जो है वो एस यहाँ, ये एक समिति है जिसका नाम है सत्यनारायण राव समिति। सत्यनारायण राव समिति, जब Rpsc का गठन हुआ उस टाइम इसका जो मुख्यालय है, Rpsc का मुख्यालय था जयपुर, लेकिन जब राज्यों का पुनर्गठन हुआ 1956 में, तब एक समिति बनी थी सत्यनारायण राव समिति, और इस समिति की सिफारिश पर ये जो मुख्यालय है वो जयपुर से ट्रांसफर करके कहाँ कर दिया, आपका अजमेर स्थानांतरित कर दिया। वर्तमान जब मुख्यालय की बात करते हैं तो वर्तमान Rpsc का मुख्यालय है आपका अजमेर। आपको यहाँ से तीन चीज़ें निकालनी हैं। प्रथम अध्यक्ष कौन थे, एस के घोष थे। सबसे लंबा कार्यकाल किसका है, डी एस तिवारी का है। और किस समिति की सिफारिश पर राजस्थान लोक सेवा आयोग जिसके मुख्यालय को या जयपुर से इसे अजमेर स्थानांतरित किया, तो कौन सी समिति थी? वो थी आपकी सत्यनारायण राव समिति। ये तीन बिंदु आपको लास्ट टाइम तक याद होने चाहिए। वर्तमान अध्यक्ष की बात करें तो अभी वर्तमान अध्यक्ष हैं जसवंत सिंह राठी, लेकिन आप एग्जाम जब भी हो उसके नज़दीक आप एक बार जरूर पढ़ के जाइएगा, क्योंकि ये चेंज होते रहते हैं। कार्यकाल जिनका पूरा हो जाता है या उनकी एज जो है वो पूरी हो जाती है तो दूसरे आते रहते हैं। जैसे पहले भूपेंद्र यादव थे पैंतीसवें नंबर पे, उसके बाद शिव सिंह राठौड़ आए कार्यवाहक, और अभी जो वर्तमान की बात कर रहे हैं जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ उसमें उस समय है जसवंत सिंह राठी। तो ये आप कनेक्टेड रहें थोड़े से करंट से, ठीक है। नेक्स्ट टाइप पे चलते हैं। यहाँ से Rpsc का जो अध्यादेश जारी होने की तिथि है वो है आपकी 16 अगस्त उन्नीस सौ उनचास। ये ज़्यादा याद नहीं रखनी। स्थापना ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। स्थापना यानी Rpsc का गठन कब हुआ, प्रभावी कब से हुआ, तो ये डेट आती है आपकी 20 अगस्त उन्नीस सौ उनचास। ये वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा, स्टार लगा सकते हैं कि Rpsc का गठन कब हुआ, 20 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को। इसके बाद देखिएगा नेक्स्ट बात है कार्यकाल। Rpsc का कार्यकाल कितना होता है? छः वर्ष होता है या बासठ वर्ष जो भी इससे पहले समाप्त हो। मैक्सिमम हम देखते हैं पाँच वर्ष कार्यकाल होता है, जैसे सरपंच का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है, लेकिन Rpsc का कार्यकाल कितना होता है आपका? छः वर्ष होता है या बासठ वर्ष जो भी इससे पहले समाप्त हो वो वहाँ से हट जाता है फिर, ठीक है। इसके बाद देखिएगा इसकी नियुक्ति कौन करता है, तो नियुक्ति कौन करेगा? राज्यपाल करेगा। त्यागपत्र किसे सौंपते हैं? राज्यपाल को सौंपते हैं। सिंपल सी बात है, प्रत्येक राज्य में एक लोक सेवा आयोग का गठन होगा तो राज्य से संबंधित राज्यपाल आएगा, और राज्य में कौन होता है? सीएम होता है, मुख्यमंत्री होता है। तो सिंपल सी बात है, सिफारिश किसकी रहेगी? मुख्यमंत्री की रहेगी। मुख्यमंत्री अगर देगा इस चेयरमैन, इस आदमी को चेयरमैन बनाना है तो उसी आदमी को फिर नियुक्त कर दिया जाता है। परंतु ये बात विशेष तौर पर याद रखिएगा, पद से हटाना हो, कोई भी चेयरमैन गलत तरीका अपना लिया हो, गलत तरीके से भर्ती करवा दी हो और उस पर मतलब कदाचार का आरोप हो या फिर सुप्रीम कोर्ट में वो बात बिल्कुल सही हो जाएगी कि हाँ इसने धांधली की है, तब उसे पद से हटाया जा सकता है। और ये शक्ति होती है आपके राष्ट्रपति के पास। पद से हटाने का काम कौन करेगा आपका? राष्ट्रपति करेगा, न कि राज्यपाल। राज्यपाल सिर्फ, राज्यपाल के पास शक्ति होती है सिर्फ निलंबन की, निलंबित कर सकता है, वो हटा नहीं सकता। हटाने का काम होगा आपका राष्ट्रपति का, ये याद रखिएगा। वर्तमान में इसकी स्ट्रक्चर क्या है, वर्तमान में कितने सदस्य हैं, तो याद रखिएगा एक अध्यक्ष है और सात इसके सदस्य हैं। टोटल कितने हो गए? आठ हो गए। वर्तमान में इसकी सदस्य संख्या कितनी है? कुल है आठ, जिसमें एक अध्यक्ष है और सात इसके सदस्य हैं। लेकिन जब Rpsc बना था उस टाइम एक अध्यक्ष था और दो इसके सदस्य थे। याद नहीं रखने, थोड़ा सा एक आइडिया रखना है बस। इसके बाद देखिएगा तीसरे टाइप का प्रश्न यहाँ से पूछा जाता है आर्टिकल से संबंधित। और Rpsc में कहाँ से कहाँ तक के आर्टिकल आते हैं? 315 से लेके 323 तक। तो 315 का आर्टिकल क्या कहेगा कि संघ व राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान है। राज्यों के लिए राज्य लोक सेवा आयोग, संघ के लिए संघ लोक सेवा आयोग का प्रावधान। ये कौन से आर्टिकल में है? 315 के अंतर्गत है और इसको आप स्टार लगा सकते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट है, हर बार पूछा जाता है। 315 का दो आर्टिकल क्या कहता है? दो से दो, दो या दो से अधिक राज्यों के लिए संयुक्त लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान है। दो या दो से अधिक राज्य ये कहते हैं कि हमारे लिए एक ही लोक सेवा आयोग हो और वो ऐसा प्रस्ताव पारित कर दें तो संसद बिल्कुल ऐसा काम कर सकती है। और ये गठन का प्रावधान कौन से आर्टिकल के अंतर्गत है? 315 दो के अंतर्गत है। यहाँ आप विशेष रूप से एक चीज़ याद रखिएगा, कि इस संयुक्त लोक सेवा आयोग का जो गठन तो हो गया, लेकिन इसकी नियुक्ति कौन करेगा? क्या राज्यपाल करेगा? नहीं, वहाँ पे इसकी नियुक्ति त्यागपत्र से संबंधित जो बातें रहेंगी वो अधिकार किसके पास रहेगा? राष्ट्रपति के पास रहेगा। ये आप याद रखिएगा। संयुक्त लोक सेवा आयोग के गठन की नियुक्ति कौन करता है? आपके राष्ट्रपति करते हैं, न कि राज्यपाल, क्योंकि वहाँ पे दो या दो से अधिक राज्यों के राज्यों के राज्यपाल से बात नहीं की जाती वहाँ पे, ठीक है। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। इसके बाद देखिएगा आर्टिकल 316 में बात लिखी है सदस्यों की नियुक्ति व कार्यकाल। नियुक्ति राज्यपाल करता है और कार्यकाल छः या बासठ वर्ष, जो भी पहले से समाप्त हो। 316 ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। सत्रह को आप याद रखिएगा खतरा, 317 मतलब खतरा। खतरा का मतलब क्या हो गया? पद से हटाना, कोई भी गलत काम कर दिया तो पद से हटाना। और हटाने का अधिकार किसके पास होता है? आपके पास राष्ट्रपति के पास, जबकि निलंबन की शक्ति राज्यपाल के पास। तीन सौ अठारह क्या कहता है? सदस्यों की सेवा शर्तें। सदस्यों की सेवा शर्तें क्या हैं? इसका उल्लेख 318 के अंतर्गत है, ज़्यादा याद नहीं रखना है। 319 क्या है? राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्य, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्य पद से हटने के बाद किसी भी अन्य राज्य के या संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्य के रूप में नियुक्त हो सकते हैं। इनके अलावा वो कहीं नहीं जा सकते, लेकिन अन्य कोई लोक सेवा आयोग है या संघ लोक सेवा आयोग है तो वहाँ पर रिटायर होने के बाद वो दूसरी जगह जा सकते हैं। अध्यक्ष के रूप में भी नियुक्त हो सकते हैं, सदस्य के रूप में भी दूसरे जो लोक सेवा आयोग है उसके सदस्य के रूप में भी नियुक्त हो सकते हैं। ये बात लिखी है आर्टिकल 319 के अंतर्गत, थोड़ी सी आप याद रखिएगा। 320 के अंतर्गत है कार्य, इसके क्या क्या कार्य हैं, क्या क्या ड्यूटीज़ हैं, कर्तव्य हैं। तो सबसे पहले मोटा मोटी ये आता है कि नियुक्तियों के लिए परीक्षा संचालन करना, जो योग्य उम्मीदवार हैं, अधिकारी हैं, उनकी नियुक्ति करने का काम कौन करता है आपका? Rpsc करता है, परीक्षा के लिए उनके लिए परीक्षा संचालन करता है। सिविल सेवाओं के संबंध में नियुक्ति, पदोन्नति, अनुशासनिक विषयों पर राज्यपाल को परामर्श देना, लेकिन ट्रांसफर से संबंधित कोई भी किसी भी किसी भी प्रकार का राज्यपाल को परामर्श देना ये कहीं भी उल्लेख नहीं है। ये प्रश्न आया हुआ है कि एक राज्य से दूसरे राज्य में हम स्थानांतरण के लिए राज्यपाल से परामर्श लें, तो इस तरह का कोई उल्लेख यहाँ पे नहीं है। ये प्रश्न दो बार आ चुका है, थोड़ा सा याद रखिएगा। ये मोटा मोटी नियुक्ति ड्यूटी से संबंधित, कार्य से संबंधित बातें हैं, थोड़ा सा आप याद रखिएगा। इसके बाद है 321 कहता है कार्यों का विस्तार, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। और 322 है वेतन भत्ते, जो आपकी संचित निधि पर आधारित है, ये भी इतना ज़्यादा याद नहीं रखना है। और 323 है राज्यपाल को प्रतिवर्ष किए गए कार्यों का प्रतिवेदन देना, कि प्रत्येक वर्ष जो कार्य हुए उस कार्यों का एक स्टेटमेंट है, उस कार्यों का जो लेखा जोखा है वो आपको राज्यपाल को देना, प्रतिवेदन देना। ये है 323। तो इसमें देखो मोटा मोटी 315 है, वो याद रखना है कि संघ व लोक सेवा आयोग का प्रावधान है। 315 दो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, दो या दो से अधिक यदि राज्य चाहें प्रस्ताव ऐसा पारित कर दें तो बिल्कुल ये प्रावधान है कि वो संयुक्त लोक सेवा आयोग का गठन मतलब प्रावधान कर सकते हैं। 316 के अंतर्गत नियुक्ति हो गई, 17 खतरा हो गया हटाने का काम, 18 सेवा शर्तें हो गई और 19 में हटने के पश्चात अन्य किसी लोक सेवा आयोग या संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्य के रूप में नियुक्त हो सकते हैं। और 20 के अंतर्गत इसके ड्यूटीज़ या कार्य दिए गए हैं, परीक्षाओं का संचालन करना, सिविल सेवाओं के संबंध में नियुक्ति, पदोन्नति, अनुशासनिक कार्यों पर राज्यपाल को परामर्श देना। और 21 में कार्यों का विस्तार है। ये तीनों इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, नहीं पूछे गए हैं।
तो यहाँ पे ये हमारा टॉपिक कंप्लीट हो जाता है। अब हम कुछ प्रीवियस ईयर के जो प्रश्न हैं वो हम सोल्व करते हैं। जैसे पहला प्रश्न है, राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्यों की संख्या और सेवा शर्तों का निर्धारण कौन करता है? राज्यपाल, राष्ट्रपति, मुख्यमंत्री, राज्य विधानसभा। तो इसका उत्तर क्या रहेगा? आपका उत्तर रहेगा राज्यपाल। ऑप्शन ए बिल्कुल इसका सही उत्तर रहेगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान लोक सेवा आयोग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? जो सत्य नहीं है वो हमें बताना है। तो पहले हम देख लेते हैं कि सत्य कौन कौन से हैं। आयोग के सदस्य भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाएंगे, ये बात थोड़ी सी अच्छी नहीं, भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्ति का काम। चलिए अगला देखते हैं। पहले आयोग के सदस्य भारत के राष्ट्रपति द्वारा पद से हटाए जाएंगे। हाँ, हटाने का काम किसके पास है? राष्ट्रपति के पास है, ठीक बात है। आयोग के सदस्यों का कार्यकाल अपने पद ग्रहण से छः वर्ष या बासठ वर्ष की आयु, जो भी इसमें पहले हो वो होगा। ये बात भी ठीक है, बी भी ठीक है। आयोग के सदस्य संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष पद पर नियुक्ति हेतु पात्र होंगे, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल सही बात है, ये हम पढ़ के भी आए हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो रहेगा ए, ये बिल्कुल गलत बात है। आयोग के सदस्य भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त नहीं किए जाएंगे, भारत के राष्ट्रपति का यहाँ कोई उल्लेख नहीं है। राज्य, राज्यों से संबंधित जो आयोग के सदस्य होते हैं उनको राज्यपाल नियुक्त करते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, यह किस अनुच्छेद में कहा गया है कि इस अनुच्छेद के उपबंधों के अधीन रहते हुए संघ के लिए एक लोक सेवा आयोग और प्रत्येक राज्य के लिए एक लोक सेवा आयोग होगा? तो ये हम बात करके हैं अनुच्छेद 315 के अंतर्गत। सिंपल सा प्रश्न है, 2018 का ही प्रश्न है, थोड़ा सा एक बार देख लेते हैं। संविधान के अनुच्छेद 315 एक में प्रत्येक राज्य के लिए एक लोक सेवा आयोग का गठन का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद 315 दो में दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक संयुक्त लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान है। इससे आयोग के गठन के लिए विधि निर्माण की शक्ति संसद को प्राप्त है। ये याद रखिएगा, किसको प्राप्त है? संसद को। तथा आयोग का गठन राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है और संयुक्त लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्य अपना इस्तीफा किसको सौंपते हैं? राष्ट्रपति को सौंपते हैं। ये कौन सौंपते हैं? संयुक्त लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्य। तो आराम से ये चीज़ें आपके पास आ, कुछ क्लियर हो गया होगा, कुछ डाउट आपके थे। चलिए चलिए अगला प्रश्न है, राजस्थान लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो ये की जाती है केंद्रीय मंत्री परिषद द्वारा, गलत बात। राज्यपाल की सलाह पर राष्ट्रपति के द्वारा, गलत बात। मुख्यमंत्री की सलाह पर राज्यपाल के द्वारा। बिल्कुल, राज्य में कौन होगा? सीएम होगा। और राज्य में कौन होगा? राज्यपाल होगा। तो राज्यपाल किसका परामर्श लेगा आपका? मुख्यमंत्री। सलाह किसकी रहेगी? मुख्यमंत्री की। सिफारिश किसकी रहेगी? मुख्यमंत्री की। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति अनुच्छेद कौन सा है? 316 है। राजस्थान लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति राजस्थान के राज्यपाल द्वारा मुख्यमंत्री की सलाह पर की जाती है। अनुच्छेद 316 एक क्या कहता है कि आयोग के वरिष्ठ सदस्य को अध्यक्ष बनाए जाने की परंपरा है। राज्यपाल द्वारा आयोग का अध्यक्ष किसी को भी नियुक्त किया जा सकता है। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो ये सिंपल प्रश्न हो गया, इस बार दो बार आ चुका है, ये दो तीन बार आता ही रहता है। छह वर्ष अथवा बासठ वर्ष की आयु, दोनों में जो भी पहले समाप्त हो वो इसका सही आंसर रहेगा। तो ये चीज़ें हमने देख ली, एक बार आप फिर से देख सकते हैं।
चलिए अगला प्रश्न ले लेते हैं फटाफट। यदि राजस्थान लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष अपने पद से मुक्त होना चाहिए तो वह अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करेगा? प्रधानमंत्री को, राष्ट्रपति को, राज्यपाल को या मुख्यमंत्री को? तो राइट आंसर क्या रहेगा? राज्यपाल को। त्यागपत्र किसे सौंपता है? राज्यपाल को। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अधिनियम के अनुसार राज्य लोक सेवा आयोग अपना प्रतिवेदन संबंधित राज्य के राज्यपाल को सौंपते हैं? तो ये त्यागपत्र से संबंधित कौन सा जो प्रतिवेदन है, जो लेखा जोखा है, वो राज्यपाल को सौंपने का काम अधिनियम कौन सा है? लास्ट वाला है, अधिनियम 323। देखो ये एग्जाम है 2011 का प्रश्न है, इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब जो आर्टिकल लास्ट का जो आर्टिकल है वो इंपॉर्टेंट है। प्रतिवर्ष जो लेखा जोखा होता है, प्रतिवेदन होता है, वो राज्यपाल को सौंपते हैं। कौन सा आर्टिकल है वो? अधिनियम 323। संविधान के अनुच्छेद 323 के अनुसार आयोग प्रतिवर्ष अपने विविध कार्यकलापों जैसे भर्ती, पदोन्नति, वरिष्ठता निर्धारण, अनुशासनिक कार्रवाई, अस्थायी सेवाओं की स्वीकृति, अन्य परामर्श संबंधी कार्यों का संपूर्ण जो विवरण है, लेखा जोखा है, वो राज्यपाल को प्रेषित करता है। बहुत अच्छा प्रश्न है, एक बार देख लीजिएगा। अगला है राजस्थान लोक सेवा आयोग का गठन कब हुआ? तो मैंने आपको बताया था 20 अगस्त उन्नीस सौ उनचास, ये डेट आपको याद रखनी। राजस्थान लोक सेवा आयोग Rpsc का मुख्यालय अजमेर में है। राज्य में योग्य लोक सेवकों की भर्ती के लिए या सलाह के लिए सलाह देने के लिए संविधान में के अनुच्छेद 315 के तहत राजस्थान लोक सेवा आयोग की स्थापना 20 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को जयपुर में की गई। इसका प्रथम अध्यक्ष एस के घोष को बनाया गया। राज्य पुनर्गठन के बाद सत्यनारायण राव समिति की सिफारिश पर लोक सेवा आयोग के जो मुख्यालय है उसको अजमेर स्थानांतरित कर दिया। ये बात मैंने ऊपर आपको बता दी है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। राजस्थान लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो एस के घोष थे साहब, एस के घोष। अगला है उन्नीस सौ छप्पन राज्य पुनर्गठन के बाद किस समिति की सिफारिश पर राजस्थान लोक सेवा आयोग के आयोग को अजमेर स्थानांतरित कर दिया गया था? वो समिति थी सत्यनारायण राव समिति। अगला प्रश्न है, राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्यों की व अध्यक्ष सहित कुल अनुमत संख्या कितनी है? देखो यहाँ पे लिखा है अध्यक्ष सहित पूछा है, तो एक प्लस सात होगा तो कितने हो गए आपके? आठ हो गए। तो राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर चार रहेगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान लोक सेवा आयोग में एक अध्यक्ष व सदस्य कितने होते हैं? सात होते हैं। अगला प्रश्न है, दो अथवा दो से अधिक राज्यों के लिए संयुक्त लोक सेवा आयोग अध्यक्ष की नियुक्ति कौन कर सकता है? तो सम, मैंने क्या बताया था, संयुक्त लोक सेवा जहीं जहां भी नाम आ जाए तो वहां पर राष्ट्रपति का काम होगा। तो देखो संबंधित राज्यपालों की सिफारिश पर भारत के राष्ट्रपति द्वारा, दूसरा है सभी संबंधित राज्यों के राज्यपालों की समिति द्वारा, भारत के राष्ट्रपति द्वारा, और चौथा है सबसे बड़े राज्य के राज्यपाल द्वारा। देखो संयुक्त लोक सेवा आयोग आ गया तो वहां पर राज्यपाल का कोई नाम नहीं आएगा, वहां पर सिर्फ नाम आएगा भारत के राष्ट्रपति द्वारा। ऑप्शन तीन बिल्कुल सही आंसर रहेगा। संयुक्त लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। अगला और लास्ट प्रश्न है शायद, देख लीजिएगा, राजस्थान लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के रूप में निम्नलिखित में से किसका कार्यकाल सबसे लंबा रहा है? तो डी एस तिवारी है साहब, डी एस तिवारी। राजस्थान लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के रूप में अधिकतम कार्यकाल किसका है? डी एस तिवारी का है। ये कार्यकाल डेट आपको याद नहीं रखनी। और सबसे मिनिमम जो कार्यकाल है वो है पी एस यादव का, ये थोड़ा सा आप मेंशन कर लीजिएगा।
अगला प्रश्न है, राजस्थान के लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को निलंबित किया जा सकता है। देखो निलंबित निलंबन की शक्ति किसके पास है? आपके राज्यपाल के पास। लेकिन निलंबन के बाद यदि वो आरोप सिद्ध हो जाए, हाईकोर्ट सुप्रीम कोर्ट ये कहते हैं कि हाँ ये आरोप बिल्कुल इस चेयरमैन पे बिल्कुल सही साबित होता है, तब उसे बर्खास्त जैसे त्याग हटाने का काम जो होगा वो किसके पास होगा? आपके पास वो होगा आपके पास राष्ट्रपति के द्वारा। लेकिन यहाँ निलंबन की शक्ति जो है वो राज्यपाल होगा। सत्रह, आर्टिकल तीन सौ सत्रह मतलब खतरा। राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व किसी अन्य सदस्य को केवल कदाचार के आरोप पर राष्ट्रपति के आदेश द्वारा अनुच्छेद 145 में विहित प्रक्रिया के तहत उच्चतम न्यायालय द्वारा दोष सिद्ध होने पर ही हटाया जा सकता है। जांच के दौरान राज्यपाल आरोपी अध्यक्ष या सदस्य को निलंबित कर सकता है। मान लो कोई आरोप लग गया तब उसे राज्यपाल निलंबित कर सकता है, लेकिन वो आरोप यदि सिद्ध हो जाए, उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट ये कहते हैं कि यहाँ ये आरोप बिल्कुल सही है, तब उसे हटाने का काम राष्ट्रपति करेगा। पहले निलंबन का काम राज्यपाल कर सकता है, केवल निलंबित कर सकता है। राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्यों की संख्या एवं सेवा शर्तों का निर्धारण कौन करता है? तो ये हो गया आपका राज्यपाल हो गया। तो ये प्रश्न थे आपके राजस्थान लोक सेवा आयोग से संबंधित। ये आपका एक छोटा सा टॉपिक पूरा हो जाता है। उम्मीद कर रहा हूँ अच्छे से समझ आया होगा। और ये पूरी पीडीएफ है वो मेरे टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगी। अच्छे से आप नोट्स बना सकते हैं, शॉर्ट नोट्स बनाने हैं, जितनी बातें मैंने लिखी हैं वो लास्ट टाइम तक आपको याद होनी चाहिए। आप इसे बेहतर भी पढ़ सकते हैं किसी भी गाइड से, लेकिन ये जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं वो तो आपको पता ही होनी चाहिए लास्ट टाइम थी। Thank you so much, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक और अन्य टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you, bye bye.